Hello guys, welcome to the another video. तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मार्केट आज एक ज़बरदस्त तेज़ी के साथ बंद हुआ है। टोटल nifty 50 में 0.61 परसेंटेज की तेज़ी थी, लेकिन आज जो मेन तेज़ी अगर आप देखेंगे तो ये मिड कैप और स्मॉल कैप में जो मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि मोमेंटम फिर से धीरे-धीरे लौटता हुआ आ रहा है और मिड कैप और स्मॉल कैप के जितने भी लीडिंग स्टॉक हैं, यदि आप उसमें डिलीवरी परसेंटेज चेक करते हैं तो वो अबव 80% है। तो यहाँ पे ये अबव डिलीवरी 80% ये शो करती है कि जो कोई भी इस पर्टिकुलर स्टॉक्स में अपनी पोजीशन बना रहे हैं मिड कैप और स्मॉल कैप में, वो एक लंबी अवधि के लिए उसमें अपनी पोजीशन को बिल्ड कर रहे हैं। यहाँ पे ये पोजीशन इंट्राडे नहीं है क्योंकि पूरा माल जो है कैश में एक्यूमुलेट किया गया है। तो आप किसी पर्टिकुलर स्टॉक में यदि ट्रेड करते हैं तो उसका एक daily percentage of delivery check करके भी आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या ये एक प्रकार की मैनिपुलेटिव रैली है या फिर एक सस्टेनेबल रैली है। ये कैसे आप चेक कर सकते हैं? एनएसई की वेबसाइट पे आप जाइए। फॉर एग्जांपल यदि आपको किसी स्टॉक का डिलीवरी परसेंटेज चेक करना है, जैसे मैं पेज इंडस्ट्री का डिलीवरी परसेंटेज चेक करना चाहता हूं, तो यहां पे ये जो लिस्ट खुलती है, यहां पे आप देखिए परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल, तो ये टोटल चवालीस दशमलव एक नौ परसेंट की है। तो ये जो पेज इंडस्ट्री है आज इसमें बहुत जबरदस्त बाइंग नहीं हुई, लेकिन यदि आप कोई दूसरे स्टॉक को यदि देखते हैं, फॉर एग्जांपल कैंपस एक्टिववेयर को यदि आप देखते हैं तो कैंपस एक्टिववेयर में आज की डेट पे 29.48% की डिलीवरी उठाई गई है आउट ऑफ 100%। तो ये पर्टिकुलरली आपको एक आइडिया दे सकता है कि किस प्रकार से पोजीशनिंग बनाई जा रही है स्टॉक्स में और आने वाले दिनों में किस प्रकार से ये स्टॉक आगे मूव करेगा। इसी सेम कॉन्सेप्ट के बेसिस पे मैं सिल्वर 20 को भी ट्रेड करता हूं। यदि आप सिल्वर 20 का डिलीवरी परसेंटेज चेक करेंगे तो आज की डेट में भी सिल्वर 20 में अप्रॉक्सीमेटली 87.02% की डिलीवरी उठाई गई है। ये ये इंडिकेट करता है कि जो भी इस पर्टिकुलर पोजीशन में एक्यूमुलेट कर रहे हैं उनका ये एंटिसिपेशन है कि आने वाले दिनों में सिल्वर जो है और ऊपर ही लेवल पे जाएगी। लेकिन ऐसा यहाँ पे 100% पॉसिबल हो, ये एक देखने वाली चीजें रहती हैं। यदि जस्ट अपोजिट इसके नेक्स्ट डे यदि बहुत सारे शॉर्ट्स क्रिएट हो जाते हैं सिल्वर में, तो सिल्वर ने अपनी एक रेंज बनाई हुई है 67 रुपीस से 75 रुपीस के बीच में। पिछले कम से कम 6 से 8 महीनों से वो इसी पर्टिकुलर प्राइस रेंज के आसपास घूम रही है। मैंने आपको वीडियो बना के भी अपने चैनल पे बताया था, जब सिल्वर जो है 68 रुपीस के नीचे गई थी तो मैंने आप लोगों को ये बात बताई थी कि it is a good time to accumulate the particular silver. और आज की डेट में यदि आप सिल्वर 20 को जाके चेक करेंगे तो सिल्वर 20 जो है यहाँ पे आपका निपॉन इंडिया सिल्वर 20 is basically trading at the range of, यहाँ पे इसका डेटा आज का दिखा नहीं रहा है, यदि हम जाके इसको चेक करते हैं सिल्वर बीस, चलिए गूगल पे चेक कर लेते हैं सिल्वर बीस का प्राइस। सिल्वर बीस ये देखिए सेवेंटी थ्री रुपीज नाइन्टी फाइव पैसे के आसपास क्लोजिंग हुई है। ज़्यादा नहीं, कुछ हफ्ते बाद पुरानी है। यहाँ पे जब मैंने आपको ये सिक्सटी नाइन रुपीज़ के लेवल बताए थे, ये एग्जैक्टली उस समय sixty seven point three five के आसपास ट्रेड कर रहा था और मैंने आपको बताया था ये एक रेंज बाउंड स्टॉक है और ये जो है 74 तक जाएगा कुछ ही हफ्तों में। और मैंने अपनी इसमें एक पोजीशन भी बनाई थी। मेरे जो टारगेट था वो 73 रुपीज़ था, तो मैंने 73 का बेसिकली टारगेट अचीव करने के बाद इस पोजीशन से एग्जिट ले लिया हूँ। यदि ये फर्दर 69 रुपीज़ के नीचे आता है तो फिर से मैं इसमें अपनी पोजीशन बनाऊंगा। आप ट्रस्ट करिए, इस पर्टिकुलर पोजीशन को मैं छठवीं या सातवीं बार रिपीट कर रहा हूं। तो सिल्वर बीस जो है कंटिन्यूअसली इसी रेंज में फंसा हुआ है, आप भी इस रेंज का फायदा उठा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। हमारे एक फॉलोअर ने ये क्वेश्चन पूछा है, hello sir, thank you for the video, I want to ask another question. ये क्वेश्चन को मैं हिंदी में अनुवाद करके आपको बता देता हूं। इनका मतलब ये है कि ये बोल रहे हैं यदि किसी स्टॉक का पी हायर रहता है, हायर पी लेट से 50 या 100 के बीच में यदि उस स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग चल रहा है तो क्या ये एक वैल्यू बाइंग है, क्या इसको बाय करना उचित है? लेकिन मैं कईयों अपने वीडियो पे बोलता हूं कि इस प्रकार के पी में आप कभी भी एक बड़ा रिटर्न नहीं बना सकते कंसिस्टेंटली। कंसिस्टेंटली मैं क्यों वर्ड यूज कर रहा हूं यहाँ पे? कंसिस्टेंटली वर्ड इसलिए मैं यूज कर रहा हूं क्योंकि यदि कंपनी, देखिए पी के दो इंग्रेडिएंट्स कौन से हैं, यहाँ पे एक प्राइस है और दूसरा है अर्निंग। तो यदि स्टॉक का प्राइस बढ़ना है तो इसके लिए अर्निंग का बढ़ना भी बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर हैं, इन दोनों का ही एक प्रोपोर्शनल रिलेशन रहना बहुत जरूरी है। स्टॉक यदि ओवर वैल्यूड हो जाता है तो आपका इसका न्यूमरेटर जो वैल्यू है वो कंटिन्यूअसली बढ़ता जाएगा और डिनोमिनेटर जो उसकी अर्निंग है वो यदि कम होती जाएगी तो स्टॉक का पीई बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड हो जाएगा। तो ये एक बहुत सिंपल सा मैट्रिक्स है जिसके बेसिस पे आप ये जज कर सकते हैं कि करेंटली स्टॉक जो है ओवर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, या फिर ये, या फिर बेसिकली आपको एक प्रकार से बहुत चीप वैल्यूएशन पे मिल रहा है। यहाँ पे बात दरअसल ये गौर करने की है कि यदि आप आने वाली 3 से 9 महीने की जो रिजल्ट्स हैं उनको यदि एंटिसिपेट कर लेते हैं, जैसे रिलायंस फाइनेंस, जैसे आपका इन्होंने एक जियो फाइनेंशियल का एग्जांपल लिया है, यदि आप जियो फाइनेंशियल के यहाँ पे बैलेंस शीट पे जाते हैं तो जियो फाइनेंशियल के कोई भी मैट्रिक्स यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो यदि आप एक पर्टिकुलर टारगेट के लिए यहाँ पे निशाना साध रहे हैं तो कोई ना कोई पैरामीटर तो आपके सामने होना चाहिए। जियो फाइनेंशियल किस सेक्टर में डील करेगा इसके अलावा आपको अभी कुछ भी नहीं पता है। Whether they will be in the medium class ticket loan, high class middle ticket loan, ये कॉर्पोरेट लेंडिंग करेंगे, रिटेल लेंडिंग करेंगे, या फिर ये यूपीआई बिजनेस में जाएंगे, बजाज फाइनेंस के बिजनेस को रेप्लिकेट करेंगे, ऐसा कुछ भी पता नहीं है। इन्होंने अपनी अपनी स्ट्रेटजीज को रिवील नहीं किया है। तो यहाँ पे जब आपको बिजनेस का कॉन्सेप्ट नहीं पता कि ये किस सेगमेंट में डील करने वाले हैं, उस बिजनेस का टोटल मार्केट साइज कितना है, मार्केट साइज में ऑलरेडी कितने प्रकार के लीडर्स हैं, उनको ब्रेक करने के लिए इनके पास क्या स्ट्रेटेजी है। तो जब तक आपके पास बिजनेस एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस और फ्यूचर एंटिसिपेशन नहीं हो, तो इस प्रकार की ये जो मैनिपुलेटिव प्राइस हैं जो 10 से 20% की रेंज में मूव कर रहे हैं, इसमें आप कभी भी ट्रैप हो सकते हैं। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे पर्टिकुलर स्टॉक्स में ट्रेड करते हैं जिसमें किसी भी प्रकार का मोमेंटम बनता हुआ दिखता है। मोमेंटम किस प्रकार से, यहाँ 20 मूविंग लाइन ने आपकी 200 मूविंग लाइन को ब्रेक कर दिया तो ये इस पॉइंट पे, ब्रेक इवन पॉइंट पे एंटर करते हैं और उनको लगता है कि हम इस पूरी रैली को राइड कर लेंगे। लेकिन जब यहाँ पे आप एक बात ध्यान रखिएगा, जस्ट 2 वीक्स बिफोर आप देखिएगा इस प्रकार के स्टॉक जब गिरते हैं तो आपको कभी भी एग्जिट नहीं देते और यहाँ पे आपका जो नोशनल लॉस है वो कंटिन्यूअसली बढ़ता जाता है। यस बैंक के साथ भी सेम केस था, लोगों को जब एग्जिट का टाइम आया तो उनको उस पर्टिकुलर पॉइंट पे एग्जिट का मौका ही नहीं मिल रहा था। तो ये एक प्रकार की मार्केट की साइकोलॉजी है जो आपको समझना पड़ेगा। यदि आप फ्यूचर को एंटिसिपेट कर सकते हैं कि स्टॉक आने वाले समय में कितना प्रॉफिट अर्न करेगा या फिर अर्निंग लाएगा, तो डेफिनेटली आप इस पी टर्म को निग्लेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको बिजनेस की अंडरस्टैंडिंग बहुत जबरदस्त होनी चाहिए। यहां पे इन्होंने दूसरा जो स्टॉक डिस्कस किया है दैट इज बेसिकली ये Indian renewable energy development agency limited. ये 1987 में कंपनी स्टैब्लिश है, मिनी रत्न कंपनी है। ये जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड प्रोजेक्ट हैं उनको फंडिंग करते हैं। यहाँ पे इस बिजनेस का जब मैंने एनालिसिस किया तो मुझे इसके आरओसी और आरओई थोड़े से इंप्रेसिव लगे as compare to Jio financial service. अब दूसरी बात यहाँ पे गौर करने की ये भी है कि यहाँ पे गवर्नमेंट खुद ही इस पर्टिकुलर कंपनी का प्रमोटर है, तो आप इसमें किसी भी प्रकार की एग्रेसिव ग्रोथ नहीं देख सकते। ये बात नोट करके चलिएगा। ये 12 से 15% और मैक्सिमम आप मान के चलिए 18% का किसी साल में आपको रिटर्न देगा। इस प्रकार की जो गवर्नमेंट कंपनीज रहती हैं इनका मेन ऑब्जेक्ट जो है डिविडेंड प्रोड्यूस करना रहता है, गवर्नमेंट के लिए एक अर्निंग प्रोड्यूस करना रहता है। और यहाँ पे आप डिविडेंड यील्ड भी यदि देखेंगे तो वो पूरी जीरो है। तो यहाँ पे इस स्टॉक में क्या पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव है ये आपको इस बिजनेस का एनालिसिस करने के बाद ही समझ में आएगा। लेकिन जैसे मैं यदि नंबर्स के बेसिस पे खाली इस स्टॉक को जज करना चाहूं तो आप यहाँ पे देखेंगे नेट प्रॉफिट इनका कंटिन्यूअसली बढ़ता जा रहा है। 250 करोड़ से 346 करोड़, छह, 346 करोड़ से 634 करोड़ एंड देन फाइनली 865 करोड़। तो ये नेट प्रॉफिट हाईएस्ट पे तो बैठा हुआ है। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे यदि अपन इस स्टॉक की हाईएस्ट पॉइंट देखें तो इस स्टॉक का जो हाईएस्ट पॉइंट है, ऑल टाइम हाई जो है वो 215 रुपए है। तो यहां से एक रुपए से 215 का पूरा पूरा रेंज आपके लिए खोला है। ये एक पर्टिकुलर स्विंग ट्रेडिंग की स्ट्रेटेजी है। स्टॉक यदि हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पे बैठा है लेकिन उसका प्राइस जो है लोएस्ट वैल्यूएशन के आसपास चल रहा है तो आप डेफिनेटली आंख बंद करके इस स्टॉक को पिक कर सकते हैं। दूसरी बात, यहां पे यदि इस स्टॉक की यदि आप बुक वैल्यू।
हैं तो वो आ, आपकी एक सौ साठ रुपए के आसपास आ रही है। ये आप यहाँ पे प्राइस टू बुक से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। आप इस स्टॉक को नेट प्रॉफिट के बेसिस पे डेफिनेटली एक्यूमुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे बैलेंस शीट में दूसरा एक और पैरामीटर मैंने ऑब्जर्व किया, यदि आप कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस देखें तो मार्केट में इनका ये जो 144 करोड़ रुपए लगा हुआ है, जो कि पिछले दो तीन सालों से कंप्लीटली जीरो था, तो डेफिनेटली इसमें भी कुछ रिटर्न ऑन असेट डेवलप होंगे। तो आने वाले समय में मेरा जो नॉलेज बोलता है इनका प्रॉफिट 100% बढ़ेगा। तो प्रॉफिट जब बढ़ेगा तो डेफिनेटली स्टॉक का प्राइस भी बढ़ेगा, क्योंकि आपको एक बात ध्यान रखनी है कि स्टॉक का प्राइस जो है कंपनी की अर्निंग का गुलाम रहता है। यदि अर्निंग आएगी तो प्राइस भी चलेगा, अर्निंग नहीं आएगी तो कैंपस और लक्स इंडस्ट्री जैसा स्टॉक का हाल रहेगा। आप देख सकते हैं पीई जो है कंटिन्यूअसली एक्सपांड करता जा रहा है और स्टॉक का प्राइस जो है कंटिन्यूअसली गिरता जा रहा है। तो पीई कॉन्ट्रैक्शन और पीई एक्सपांशन, ये दो चीजें आप अपनी डायरी में नोट करके रख लीजिए। पीई एक्सपांशन हो रहा है, इट मींस दैट कंपनी जो है लॉस मेक कर रही है, और यदि पीई कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो कंपनी की अर्निंग बढ़ रही है। इन दो पॉइंट्स को यदि आप समझ जाते हैं तो आधे से ज्यादा शेयर मार्केट आप वैसे ही जीत जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे डिस्कशन में नेक्स्ट स्टॉक जो है, जो मुझे एक बहुत अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे दिख रहा है, that is basically RBL bank limited. RBL bank limited, आप इस स्टॉक का नाम नोट कर सकते हैं, आरबीएल बैंक लिमिटेड। ये स्टॉक जो है एक पर्टिकुलरली बैंकिंग सेक्टर के साथ डील करता है और ये जो है इनकी नेट एनपीए जो है कंटिन्यूअसली डाउन होता जा रहा है। यहाँ पे is nothing but a non performing assets. तो ये जो एनपीए है यदि किसी बैंक के कम होता जाता है तो ये, ये इंडिकेट करता है कि उस पर्टिकुलर बैंक की बैलेंस शीट हेल्दी हो रही है। और यदि डूबा हुआ और किसी भी प्रकार के बट्टे खाते का पैसा यदि किसी बैंक का रिकवर होता है तो उस बैंक की नेट आरओए वैल्यू इंप्रूव होने लगती है, रिटर्न ऑन असेट्स। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर बैंक के साथ सिमिलर स्टोरी है। यदि आप इनकी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में जाके देखते हैं तो इस स्टॉक का जो नेट प्रॉफिट है पैंसठ करोड़ से बढ़ के एक हजार छियासी करोड़ रुपए हो गया है। ये जो स्टॉक है हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पे बैठा हुआ है। एट द सेम टाइम यदि आप इस स्टॉक का प्राइस चेक करें तो इस स्टॉक का ऑल टाइम हाई जो है तीन सौ एक रुपए है और currently the stock is basically trading at two forty eight rupees. तो यहाँ पे जो तीन सौ रुपए और दो सौ अड़तालीस के बीच का जो डिफरेंस है आपका टोटल 52 पॉइंट्स आपका बेसिकली स्विंग ट्रेड बनता है। तो इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पे रख सकते हैं। जब कभी भी ऐसा कोई दिन आता है जिस दिन nifty क्रैश होती है या फिर कुछ पॉइंट की गिरावट होती है तो आप इस स्टॉक्स को धीरे-धीरे एक्यूमुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे भी देखिए वैल्यू बाइंग की डेफिनेशन 100% फुलफिल हो रही है। इस स्टॉक का जो मीन वैल्यूएशन है ये, ये लाइन है and stock is currently trading at a PE of only 10। तो इस स्टॉक का जो हाईएस्ट पीई है ये जाता है आपके 50 टू 60 की रेंज में, लेकिन currently the stock is available at the valuation of only 10। तो आप इस स्टॉक को भी अपने रडार पे कंसीडर कर सकते हैं। वैसे यदि आप इसका आज का चार्ट देखेंगे तो इसमें एक बेसिकली बाइंग एक्टिव हो गई है। आप यहाँ पे यदि देखेंगे तो देखिए स्टॉक ने कितनी शानदार रिकवरी की है इस पर्टिकुलर पॉइंट से, एक वी शेप की रिकवरी। 200 डीएमए लाइन को केवल स्टॉक 2 से 3 दिनों में क्रॉस करके ऊपर आ गया है। तो ये पर्टिकुलरली एक रिवाइवल के साइन है, रिकवरी के साइन है। आने वाले दिनों में आरबीएल बैंक आपको नए लेवल बनाता हुआ दिखेगा, इसको अपनी वॉच लिस्ट में जरूर रखिएगा और यदि कन्विक्शन बनता है तो ट्रेड भी करिएगा। आगे बढ़ते हैं हमारे डिस्कशन में। नेक्स्ट स्टॉक जो है that is Page Industry. Page Industry में यदि आप देखेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यूअसली एक्यूमुलेशन होता जा रहा है। आप यदि ऑब्जर्व करेंगे तो इस स्टॉक ने जो अपना एक lower low and lower high का पैटर्न है इसको आज ब्रीच कर दिया है। कैसे ब्रीच कर दिया है, यहाँ पे देखिए। यदि इस ड्राइंग को मैं अलग करता हूं और हम इसको थोड़ा सा जूम इन जूम आउट करके देखते हैं तो जूम आउट करने पे आप पाएंगे कि इस स्टॉक में ये जो लो बना था इस पर्टिकुलर कैंडल ने उसको हाई को तोड़ नहीं पाई। फिर उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट लो बना था यहाँ पे इस पर्टिकुलर कैंडल ने उसको इजीली ब्रीच कर दिया विद द हैवी वॉल्यूम। तो ये पर्टिकुलरली एक रिवर्सल साइन है और पेज इंडस्ट्री जो है एक पर्टिकुलर रेंज में फंसा हुआ है। और इसकी रेंज क्या है, रेंज बन रही है 35,000 से 42,000 के बीच में। यदि आप इसको वीकली चार्ट पे देखते हैं तो वीकली चार्ट में आप देखिए ये स्टॉक की एक पर्टिकुलर रेंज थी। यहाँ पे ऊपर में यदि आप इसको मार्क करते हैं तो ये 42,000 निकल के आता है, नीचे में मार्क करते हैं तो दैट इज अराउंड 37,000। तो ये जो रेंज यहाँ पे ब्रीच करी थी इसका परफेक्टली रिवाइवल होने के लिए स्टॉक को अब एटलीस्ट एक सिंगल वीक में इस पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर क्लोज होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे आपका 100% वैलिडेशन हो जाएगा कि पेज इंडस्ट्री में अब रिवाइवल पॉसिबल है और स्टॉक जो है अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस के लिए जो कि आपका कितना रहेगा 42,000 की तरफ मूव करना स्टार्ट करेगा। पेज इंडस्ट्री में आज के दिन पे कम डिलीवरी परसेंटेज है तो मेरे ख्याल से आने वाले कुछ और दिनों में यहीं पे इसी लेवल पे ये कंसोलिडेट करेगा दो पाँच सौ एक हजार पॉइंट की रेंज में, एंड देन जैसे जैसे इसमें एक्यूमुलेशन बढ़ता जाएगा स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। बहुत बढ़िया कंपनी है, इस कंपनी में प्राइसिंग पावर है और आने वाले दिनों में इनके बेहतर रिजल्ट होंगे, ऐसा मेरा एंटीसिपेशन है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, जिसको मैंने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, आवास फाइनेंशियली। आप देखिए यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस की ब्यूटी, मैंने आपको बताया था कि ये जो बायर्स हैं, सॉरी सेलर्स हैं, ये कंटिन्यूअसली वीक होते जा रहे हैं। क्यों मैंने बोला था, यहाँ पे आप वॉल्यूम यदि नोट करेंगे तो स्टॉक गिर तो रहा था, लेकिन यहाँ पे जो सेलिंग का वॉल्यूम था ये बहुत स्मॉल था। इस पर्टिकुलर रीजन की वजह से यहाँ पे कंटिन्यूअसली जो आपके सेलर्स थे ये एक प्रकार से अपनी ग्रिप बियर से खोते जा रहे थे। और आज की डेट में क्या हुआ, जैसे ही पॉजिटिव सेंटीमेंट बने मार्केट में और यहाँ पे स्टॉक ने एक बहुत जबरदस्त रिवर्सल दिया। आज की डेट में ही स्टॉक ने 7.82% की क्लोजिंग दी है।
7.82% का अप मूवमेंट दिया है। और दूसरी एक और बात यहाँ पे गौर करने वाली ये भी है कि जेफरीज ने भी इसमें अपना टारगेट रिवाइज किया है 1940 का। तो stock is currently trading in the range of 1400 rupees और जेफरीज ने जो टारगेट दिया है वो 1900 रुपए का है। ये विद इन वन ईयर का ये पर्टिकुलरली टारगेट है, तो आप इस स्टॉक को भी अपने रडार पे रख सकते हैं। बहुत बढ़िया शानदार कंपनी है, हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पे बैठी हुई है आवास फाइनेंशियलीज। और इसमें यदि आप नेक्स्ट रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो इस स्टॉक में जो इमीडिएट रेजिस्टेंस निकल के आता है डेली चार्ट के बेसिस पे, दैट इज अराउंड 1398, जिसको इस स्टॉक ने आज क्रॉस कर दिया है। तो यदि आने वाले दिनों में स्टॉक इस पर्टिकुलर रेंज के ऊपर एक और क्लोजिंग देता है तो इस ब्रेकआउट का यहाँ पे कंफर्मेशन हो जाएगा and the stock will again start trading towards the journey of 1600 rupees minimum. तो ये स्टॉक को भी आप अपने रडार पे रख सकते हैं, आवास फाइनेंशियली। चलिए मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंसाइटफुल इंफॉर्मेशन के साथ। Till then bye bye, thank you.